नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पथरी को तुरंत गलाकर बाहर निकालने के लिए खाएं ये चीज़। आइए जानते हैं कौन सी चीज़ है वो। पथरी रोग मूत्र संस्थान से संबंधित रोग होता है। पेशाब के साथ निकलने वाले क्षारीय तत्व जब शरीर में किसी कमी के कारण पेशाब की नली, गुर्दे या मूत्राशय में रुक जाते हैं तो हवा के कारण यह छोटे छोटे पत्थर इत्यादि का रूप ले लेते हैं। पथरी छोटे छोटे रेत के कणों से बढ़कर धीरे धीरे बड़ी होती जाती है। यह खुरदरी, चिकनी, सख्त, गोल इत्यादि आकारों में पाई जाती है। पथरी होना आजकल एक आम समस्या बन गई है। अगर किसी को पथरी हो जाए तो उसको बहुत तकलीफ झेलनी पड़ती है। इसीलिए आज हम आपको इस हमारे वॉइस ओवर के माध्यम से पथरी के इलाज के बारे में बताएंगे, जो एकदम सरल और प्रभावी भी है। पथरी औरतों की अपेक्षा मर्दों में तीन गुना अधिक पाई जाती है और ज़्यादातर पथरी 20 से लेकर के 30 साल तक के लोगों में देखने को मिलती है। अगर आप जानना चाहते हैं कि पथरी के लक्षण क्या होते हैं और इसका इलाज कैसे संभव है तो इस हमारे वॉइस ओवर को अंत तक ज़रूर सुनिए। पथरी एक ऐसी बीमारी है जो रोगी को बेहद असहनीय दर्द देता है। पथरी के रोगी को कई तकलीफों का सामना करना पड़ता है। आजकल के प्रदूषित वातावरण और गलत खान पान के कारण मनुष्य के शरीर में कई बीमारियों ने जन्म ले लिया है। पथरी बनने का मुख्य कारण होता है यूरिक एसिड, फास्फोरस, कैल्शियम और ऑक्जेलिक एसिड के मिलने से होता है। यह किसी भी इंसान को हो सकता है। पथरी दो प्रकार के होते हैं, एक बड़ा और एक छोटा। छोटा वाला पथरी बाहर निकल जाता है लेकिन बड़ा वाला नहीं निकल पाता है, जिस कारण से रोगी को बहुत दर्द सहना पड़ता है। आज हम आपको पथरी को तुरंत गला करके बाहर निकालने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं। पथरी होने के लक्षण जान लीजिए। सबसे पहले, जब शरीर के किसी भाग में पथरी पैदा हो जाती है उसके कारण रोगी को पेशाब करते समय काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे पेशाब का रुक रुक कर आना, पेशाब के साथ खून या पीब का आना, लिंग की सुपारी में दर्द होना इत्यादि। पथरी के दर्द के कारण कभी-कभी रोगी में उल्टी आने या जी मिचलाने जैसे लक्षण प्रकट हो जाते हैं। पथरी होने के कारणों को जान लीजिए। वैसे तो सामान्यतः पथरी किसी को भी हो सकता है, लेकिन अधिकतर इसका एक मुख्य कारण ये देखा गया है कि जब किसी का खान पान की वजह से मूत्र गाढ़ा हो जाता है तो पथरी बनना चालू हो जाता है और ये गाढ़े पेशाब के कारण या कण धीरे धीरे जमा होने लगते हैं और कुछ दिनों में वो पथरी का रूप ले लेते हैं। और जब ये मूत्र मार्ग में रुकावट डालते हैं, मतलब कि पेशाब करने पर दर्द महसूस होने लगता है, तब रोगी को इसका एहसास होता है कि उसको पथरी हो गई है। पथरी गलाकर बाहर निकालने के अब घरेलू उपायों को जान लीजिए। सबसे पहले पत्थर चट्टा। जी हाँ, पत्थर चट्टा के चार से पाँच पत्तों को एक गिलास पानी में पीसकर सुबह शाम जूस के रूप में लगभग एक दो महीने तक पिएं। जूस के अलावा पत्तों को चबाकर एवं पकौड़े बना करके भी खाया जा सकता है।
स्वस्थ व्यक्ति भी यदि इसके पत्तों का सेवन नियमित रूप से करे तो वह कई परेशानियों से बच सकता है। प्याज प्याज के दो चम्मच रस में मिश्री मिला करके पीने से 20 से 25 दिनों के अंदर ही पथरी गल करके नष्ट हो जाती है। प्याज के रस में चीनी डालकर शरबत बना करके पीने से पथरी कट कट कर बाहर निकल जाती है। 50 मिलीलीटर प्याज के रस को सुबह खाली पेट रोजाना पीते रहने से गुर्दे एवं मूत्राशय यानी कि पेशाब के एकत्रित होने के स्थान की पथरी टुकड़े होकर के निकल जाती है। प्याज के रस 10 से 20 मिलीलीटर ताज़ा रस को दिन में तीन बार तक तीन महीने तक पीने से गुर्दे और मसाने की पथरी गल करके निकल जाती है और पेशाब साफ होता जाता है। यह उपाय पत्थर चट्टा के समान रामबाण है। बथुआ, एक गिलास कच्चे बथुए के रस में शक्कर मिलाकर के रोजाना सेवन करने से पथरी गलकर बाहर निकल जाती है। तेजपत्ता, प्रतिदिन पाँच से छः तेजपत्तों को चबाने से पीलिया और पथरी नष्ट हो जाते हैं। आम के पत्ते, आम के पत्तों को सुखाकर बारीक चूर्ण बना करके रख लें। प्रतिदिन सुबह शाम इसका दो चम्मच चूर्ण पानी के साथ लेने से कुछ दिनों में ही पथरी गल करके पेशाब के द्वारा निकल जाती है। आम के ताज़े पत्तों को छाया में सुखा करके बारीक पीस लें और आठ ग्राम बासी पानी के साथ सुबह के समय इसकी फंकी लें। इससे कुछ ही दिनों में पथरी गल करके नष्ट हो जाती है। अखरोट अखरोट को छिलके समेत पीसकर चूर्ण बना लें। इसमें से एक एक चम्मच चूर्ण ठंडे पानी के साथ प्रतिदिन सुबह शाम सेवन करने से पथरी रोग ठीक हो जाता है। अखरोट को कूट कर और छान कर चूर्ण बना लें। इसमें से एक एक चम्मच चूर्ण सुबह शाम ठंडे पानी के साथ कुछ दिनों तक नियमित रूप से सेवन करने से पथरी मूत्र मार्ग से निकल जाती है। नारियल का पानी, पथरी के रोगी को नारियल का पानी हर दिन पीना चाहिए। इसे हर दिन पीने से पथरी के रोगी का बहुत फायदा होता है। जीरा और चीनी, जी हाँ, जीरा और चीनी को एक बराबर मात्रा में लेकर के अच्छे से पीस करके दिन में तीन बार एक एक चम्मच पानी के साथ लेने से पथरी गल करके बाहर निकल जाती है। आंवला और मूली, पथरी को निकालने के लिए सबसे कारगर उपाय है आंवले को सुखा करके उसका चूर्ण बना लें और हर दिन मूली के साथ खाने से पथरी बाहर निकल आती है। पपीता की जड़, जी हाँ, पपीता खाने के कई फायदे होते हैं, यह हम सभी जानते हैं, लेकिन पपीते के पेड़ से भी हमें फ़ायदा होता है, यह बहुत कम लोग ही जानते हैं। छः ग्राम पपीते के जड़ को अच्छे से पीस लें और एक कप पानी में घोल कर छान लें और इसका सेवन करें, पथरी जल्दी ही बाहर आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, पथरी के बारे में पहले ही मैंने बताया आप सभी को कि क्या होती है और कैसे होती है, फिर इसका इलाज क्या है। इनमें से कोई भी एक इलाज आप अपना करके पथरी के रोग से छुटकारा पा सकते हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।